नमस्कार दोस्तों, Quality HUB India के इस मॉड्यूल में मैं आर्यन विश्वकर्मा आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, इस प्रोग्राम में हम जानेंगे कि Productivity को कैसे कैलकुलेट करते हैं और उसे कुछ एग्जाम्पल्स भी हम देखेंगे। लेकिन दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले सारे नए व्यूअर्स को मैं बताना चाहूँगा कि Quality HUB India, जो कि government of India registered organisation है for training and certification purposes, हमने काफी सारे online training और सर्टिफिकेशन प्रोग्राम स्टार्ट किए हुए हैं जिससे काफी अच्छा रेस्पॉन्स मिल रहा है। तो दोस्तों, हमारे ऑनलाइन कोर्सेज को आप बाय करने के लिए हमारे वेबसाइट www.qualityhubindia.com पे आप विजिट कर सकते हैं। वहाँ जाके आप कोर्सेज सेक्शन में जाके कोर्सेज को बाय कर सकते हैं, या दोस्तों आप डायरेक्टली courses.qualityhubindia.com पे जाके भी कोर्सेज को बाय कर सकते हैं, या आप गूगल प्ले स्टोर में जाके Quality HUB India के ऐप को डाउनलोड करके उसके थ्रू से भी आप कोर्सेज को बाय कर सकते हैं और स्टडी भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, बहुत सारे कोर्सेज हैं, नॉमिनल चार्जेस में आपको बहुत सारी लर्निंग होगी और आपको अपने करियर को आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी। तो आइए दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Productivity को कैलकुलेट करने के लिए हम आउटपुट और इनपुट दोनों का इस्तेमाल करते हैं। यानी कि Productivity को कैलकुलेट करने के लिए हम, हम कंपैरिजन करते हैं कि हमने कितना आउटपुट निकाला, जिसमें कि गुड्स भी हो सकता है, यानी कि प्रोडक्ट भी हो सकता है और सर्विसेज भी हो सकते हैं। यानी कि हमने कितने गुड्स या सर्विसेज या हमने प्रोडक्ट्स बनाए हैं और उसके अगेंस्ट में कितने सारे इनपुट हमने इस्तेमाल किए हैं प्रोडक्शन करने के लिए। तो दोस्तों, Productivity का जो बेसिक फॉर्मूला है वो आउटपुट अपॉन इनपुट होता है, अगर Broad लेवल में हम बात करें तो। और हम जानते हैं कि जो प्रोसेस होता है, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस हो, चाहे वो सर्विस प्रोसेस होता है, प्रोसेस का डेफिनेशन होता है set of interrelated activity which converts input into output. यानी कि प्रोसेस में क्या होता है, कुछ इनपुट्स को हम लोग लेते हैं और उससे आउटपुट निकालते हैं। यानी कि जब मैं प्रोसेस कर रहा हूँ तो मैं प्रोसेस करने के बाद में कुछ आउटपुट निकालता हूँ। वो आउटपुट मेरा गुड्स भी हो सकता है या पार्ट्स भी हो सकता है या प्रोडक्ट भी हो सकता है और सर्विसेज भी हो सकता है। जो टिपिकली हम मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में जो प्रोडक्ट बनाते हैं, कास्टिंग, फोर्जिंग, स्टैंपिंग, वेल्डिंग वगैरह करके, वो हमारे प्रोडक्ट्स हो जाते हैं, है ना। और सर्विसेज जैसे कि अगर कोई अकाउंटेंट है कुछ सर्विस दे रहा है, डॉक्टर जो है सर्विस दे रहा है, कोई लॉयर जो है सर्विस दे रहा है, तो उनकी भी Productivity होती है। या बीपीओ कॉल सेंटर में कोई काम कर रहा है, है ना, तो वो भी Productivity कैलकुलेट करते हैं। तो दोस्तों, अगर हम लोग Productivity की बात कर रहे हैं तो Productivity का इस्तेमाल कैलकुलेट करने के लिए आप कंप्लीट लाइन का निकाल सकते हैं, कंप्लीट सेल का निकाल सकते हैं, एक पर्टिकुलर मशीन का भी आप निकाल सकते हैं, और काफी बार हम लेबर Productivity निकालते हैं।
तो दोस्तों, Productivity कैलकुलेट करने के लिए आपको एक बात का ख्याल रखना है कि जो हम आउटपुट और इनपुट का इस्तेमाल करेंगे Productivity को कैलकुलेट करने के लिए, दोनों को दोनों न्यूमेरिकल वैल्यूज में होने चाहिए, यानी कि नंबर्स में होने चाहिए। अगर ये नंबर्स में नहीं होंगे तो आप Productivity कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं। जब हम आउटपुट की बात करते हैं तो बेसिकली होता है फिनिश वैल्यू ऑफ प्रोडक्ट, जो कि किसी मशीन से या किसी मैन पावर का या किसी प्रोसेस का आउटकम होता है। और जब हम इनपुट की बात करते हैं तो जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया है, ये भी न्यूमेरिकल वैल्यू में होनी चाहिए। और इनपुट में भी आपका मैन पावर हो सकता है, उनका टाइमिंग हो सकता है, अलग-अलग रिसोर्सेज भी हो सकते हैं, मटेरियल भी हो सकते हैं, वगैरह वगैरह। भाई दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और Productivity को हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। तो दोस्तों, हम यहाँ पर जो एग्जाम्पल ले रहे हैं, एक विजिट मशीन मेकिंग का हम एग्जाम्पल ले रहे हैं और यहाँ पर जो ऑर्गेनाइजेशन है वो 100 यूनिट्स पर डे बना रही है, यानी कि एक दिन में 100 पार्ट बना रही है। Finished value of each product, हर एक पार्ट का जो फिनिश्ड वैल्यू वो 10 रुपए का है। तो एक दिन में 100 पार्ट बनाती है और एक पार्ट का वैल्यू 10 का है, यानी कि टोटल वैल्यू जो निकल गई दिन भर की वो हो गई थाउजेंड रुपीज की। तो टोटल आउटपुट जो हो गया वो थाउजेंड रुपीज पर डे का हो गया। अब आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि बनाने में खर्चा कितना हो रहा है, यानी कि अब इनपुट की बात करते हैं। हमने आउटपुट समझ लिया, अब इनपुट जो हो गया दोस्तों, total cost of making one widget is 2.5 rupees, यानी कि एक पार्ट को बनाने में, एक विजिट को बनाने में 2.5 रुपीज लग रहा है। और इसका अगर हम ब्रेकअप देखते हैं तो ढाई रुपये में से 1.5 रुपीज यानी कि डेढ़ रुपया जो है मटेरियल का कॉस्ट होता है, 50 पैसे जो है लेबर कॉस्ट है और 50 पैसे जो है मशीन टाइमिंग है। तो डेढ़ रुपया प्लस 50 पैसे प्लस 50 पैसे हो गया ढाई रुपए। तो ढाई रुपया जो मेरा हो गया ये इनपुट हो गया, ठीक है ना। और आउटपुट जो मेरा निकल कर आ रहा है वो थाउजेंड रुपीज का सेल हो रहा है पर डे के हिसाब से, या प्रोडक्शन हो रहा है पर डे के हिसाब से। तो दोस्तों मेरा इनपुट कॉस्ट जो हो गया, एक पार्ट का हो रहा है, एक विजिट का हो रहा है, ढाई रुपया हो रहा है, यानी कि अगर हमने 100 का कैलकुलेट किया, क्योंकि जो पार्ट हम मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं आउटपुट मेरा निकल रहा है 100, ठीक है ना। तो 100 पार्ट के लिए मेरा जो इनपुट कॉस्ट हो जाएगा वो हो जाएगा 100 मल्टीप्लाइड बाय 2.5, यानी कि 250 रुपए हो जाएँगे। तो टोटल मेरा आउटपुट जो कॉस्ट हो गया वो हो गया हजार रुपए का, और टोटल इनपुट जो कॉस्ट हो जा रहा है वो मेरा हो रहा है ढाई सौ रुपए का। तो दोस्तों अगर हम लोग बेसिक Productivity को कैलकुलेट करना चाहें तो कैलकुलेशन मेरा हो जाएगा आउटपुट अपॉन इनपुट। तो मेरा आउटपुट जो है थाउजेंड रुपीज का है, क्योंकि हम लोग हंड्रेड पार्ट बना रहे हैं और उसको सेल कर रहे हैं दस रुपया एक पार्ट को, तो ये हो गया हजार रुपया, ठीक है ना। और इनपुट जो मेरा है एक पार्ट को बनाने में खर्चा हो रहा है ढाई रुपया, और सौ पार्ट बना रहे हैं, है ना, तो सौ इंटू टू पॉइंट फाइव यानी कि ढाई सौ। तो हम थाउजेंड को ढाई सौ से डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है ना, तो मेरा निकल के आ रहा है फोर। फोर जो हो जाएगा ये मेरा हो जाएगा, ये मेरा हो जाएगा Productivity. तो दोस्तों फोर रुपया जो हो जाएगा ये मेरा हो जाएगा Productivity, यानी कि एक पर्टिकुलर डे में किसी भी दिन में मेरी Productivity जो है ये फोर की है, क्योंकि मेरा आउटपुट निकल रहा है हंड्रेड पार्ट्स और टेन रुपीज पर पार्ट का है, थाउजेंड रुपीज हो गई और ढाई सौ रुपया हो रहा है मेरा इनपुट कॉस्ट, यानी कि आउटपुट कॉस्ट हो रहा है थाउजेंड का और इनपुट मेरा हो रहा है ढाई सौ का, तो मेरी Productivity हो गई फोर की। दोस्तों इस तरीके से Productivity कैलकुलेट करके हम क्या कर सकते हैं, एक पर्टिकुलर मशीन का, जिस मशीन का हमने अभी एग्जांपल लिया, इस मशीन का हम अलग-अलग दिन का Productivity कैलकुलेट कर सकते हैं ताकि हम कंपैरिजन कर पाएं कि मशीन की Productivity इंप्रूव कर रही है या रिड्यूस कर रही है। अगर हमने कुछ इंप्रूवमेंट करने का प्रोजेक्ट लिया, हमने कुछ काइजन किया है, क्वालिटी सर्कल प्रोजेक्ट किए हैं, लीन Six Sigma प्रोजेक्ट किया है, तो उसमें इंप्रूवमेंट आनी चाहिए। तो Productivity के लेवल में मेरा इंप्रूवमेंट हो रहा है क्या, चार से पांच छह सात ये बढ़ रहा है क्या, हम उसको ट्रैक कर सकते हैं। दूसरा चीज हम ये भी कर सकते हैं कि एक मशीन का दूसरे मशीन से भी कंपैरिजन कर सकते हैं। फॉर एन एग्जाम्पल, आपका ये एक मशीन है मशीन नंबर वन, दूसरा मशीन जो है मशीन नंबर टू है, और अलग-अलग सुपरवाइजर अलग-अलग ऑपरेटर उसको मैन कर रहे हैं, तो आप उनको भी कंपैरिजन करके जान सकते हैं कि दोनों मशीन का Productivity के लेवल में क्या डिफरेंसेस हैं। अगर डिफरेंसेस हैं तो फिर आप स्टडी कर सकते हैं क्या उसके रीजंस हैं, क्या-क्या गैप्स हैं, जहां पर अच्छी Productivity है वो ऑपरेटर या वो सुपरवाइजर जो है क्या एक्शन ले रहा है जिससे वहां Productivity हाई है। उस बेस्ट प्रैक्टिसेस को आप दूसरे लाइन में, दूसरे सेल में या दूसरे मशीन में आप रेप्लिकेट कर सकते हैं। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। हमने एक मैन्युफैक्चरिंग का एग्जाम्पल ले लिया, अब एक नॉन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी का भी सिंपल सा एग्जाम्पल ले लेते हैं Productivity के कैलकुलेशन को समझने के लिए। तो दोस्तों अब जो हम एग्जाम्पल लेने वाले हैं ये कॉल सेंटर का है, और कॉल सेंटर में चार एडवाइजर जो हैं काम करते हैं, उनके नाम हो गए रोहन, गोपाल, पवन और सुरेश। अब इनके अगर बात करें दोस्तों तो इनके केस में जो इनपुट है वो कॉल्स हो गए और आउटपुट जो हो गए अकाउंट ओपन, यानी कि ये लोग जो हैं, ये एडवाइजर जो हैं, ये लोगों को कॉल करते हैं और कॉल करने के बाद में उनको कन्विंस करते हैं किसी पर्टिकुलर बैंक में अकाउंट ओपन करने के लिए, ठीक है ना। For example X Y Z bank है, तो एक्स वाई जेड बैंक के जो कॉल सेंटर के जो ये एडवाइजर है, इन्होंने लोगों को कॉल किया। रोहन ने सपोज मंडे को कॉल किया, बावन लोगों को कॉल किया। कॉल करने के बाद में उसने कन्विंस किया छह लोगों को अकाउंट ओपन करने के लिए और उन्होंने अकाउंट ओपन कर लिया। गोपाल ने फोर्टी लोगों को कॉल किया और उसमें से तीन लोगों ने अकाउंट ओपन किया। पवन ने अट्ठावन लोगों को कॉल किया और सेवन लोगों ने अकाउंट को ओपन किया। सुरेश ने पैंतीस लोगों को कॉल किया और सिक्स लोगों ने अकाउंट को ओपन किया। तो ये हो गए मेरे इनपुट्स, यानी कि कितने मैंने कॉल्स किए, और ये अकाउंट ओपन जो है मेरा आउटपुट, क्योंकि हम एक्सपेक्ट करते हैं कि मेरा कॉल जो है ब्लैंक ना जाए, उसका कुछ रिजल्ट निकले। तो ये इनपुट हो गया और ये मेरा आउटपुट हो गया और ये मेरे एडवाइजर हो गए। अब दोस्तों हम इनकी Productivity कैलकुलेट करेंगे। बहुत ही सिंपल तरीका है। तो मेरी Productivity हो जाएगी आउटपुट अपॉन इनपुट। तो आउटपुट मेरा है यहाँ पर अकाउंट ओपन और इनपुट जो है number of calls this guys have made, है ना। तो रोहन के केस में Productivity क्या हो गई, आउटपुट है सिक्स का, डिवाइड करेंगे हम इनपुट से फिफ्टी टू से, तो इसकी Productivity है पॉइंट वन टू।
गोपाल की Productivity कितनी हो जाएगी? आउटपुट है थ्री का और इनपुट जो है फोर्टी का, यानी कि पॉइंट ज़ीरो एट। और पवन का आउटपुट है पॉइंट वन टू का, सुरेश का आउटपुट है पॉइंट वन सेवन का। तो दोस्तों, इस तरीके से हम Productivity कैलकुलेट कर सकते हैं। Productivity कैलकुलेट करने के बाद हम फर्दर हम एनालिसिस भी कर सकते हैं। सपोज़ ये मंडे के दिन का ये रिज़ल्ट है Productivity का इन चार लोगों का, तो हम कंपैरिजन करके देख सकते हैं कि किसकी सबसे बेहतर Productivity है। यहाँ पर जो निकल के आ रही है, यहाँ पे सुरेश का Productivity सबसे बेहतर है, पॉइंट वन सेवन है। उसके बाद में रोहन और पवन है, गोपाल की बहुत खराब है। तो सुरेश को बेंचमार्क कर सकते हैं हम यहाँ पे, या हम अलग-अलग दिनों में इसको और मॉनिटरिंग करेंगे, महीने भर का डेटा कलेक्ट करेंगे और देख सकते हैं कि कौन बेहतर Productivity दे रहा है। उसको हम कुछ रिवार्ड रिकग्निशन भी कर सकते हैं और उसके कॉल करके कन्विंस करने के तरीके को, फॉर एग्जाम्पल सुरेश जो है पूरे महीने में ये बेस्ट रिजल्ट देता है, तो हम क्या कर सकते हैं, सुरेश के कॉल मैनेजमेंट करने के तरीके को हम क्या करेंगे, हम रिकॉर्ड करेंगे, एनालाइज करेंगे और बाकियों को training देके हम इंप्रूवमेंट करने की कोशिश करेंगे। उनको भी सिखाएंगे, देखो सुरेश इस तरीके से बात करता है, ऐसा ऐसा हैंडल करता है, अगर कस्टमर से क्वेरी होती है तो उसको ऐसे रिजल्ट क्या आता है वगैरह वगैरह, है ना। उस तरीके से हम काम करके हम Productivity को इंप्रूव कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं सिंपल से एग्जांपल से आपने समझ लिया होगा कि Productivity को कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। वैसे दोस्तों Productivity बहुत तरह के होती हैं, हम आने वाले और कुछ वीडियोस में आपको अलग-अलग और Productivity के कैलकुलेशन सिखाएंगे। और हाँ दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने कमेंट्स को कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि Quality HUB India आपके ऑर्गेनाइजेशन में आके कोई training प्रोग्राम करे, कोई Consultancy में आपको सपोर्ट चाहिए, लीन Six Sigma इंप्लीमेंट करवाना है, कोई इंप्रूवमेंट प्रोजेक्ट ड्राइव करना है, सिस्टम सर्टिफिकेशन करवाना है, तो Quality HUB India को आप याद कर सकते हैं, आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, आप ऑनलाइन हमारे कोर्सेज को भी बाय करके, बहुत सारे कोर्सेज हैं, आप बाय करके घर बैठे आप बहुत कुछ सीख सकते हैं और अपने कैरियर को नई ऊंचाई में लेकर जा सकते हैं। कोर्स के दौरान में दोस्तों किसी भी तरह की क्वेरी होने पर Quality HUB India आपके कॉल पे या मेल पे आपकी क्वेरीज को रिजॉल्व करती है। तो हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। टेक केयर, जय हिंद।